जोहार, Jan-Man Ki Baat में आपका स्वागत है। मैं हूं आनंद कुमार। दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी की पहली सूची कभी भी आ सकती है। कहा जा रहा है कि आज भी आ सकती है या फिर कल तक तो ज़रूर ही आ जाएगी। करीब साठ नाम की सूची है इसमें, कुछ नाम और बचेंगे तो बाद में आ जाएंगे। चुनाव के पहले या ऐसे भी हर पार्टी कहती है कि ये एक परिवार है। पार्टी के नेता कहते हैं कि हम एक परिवार की तरह हैं, हमारे सारे नेता कार्यकर्ता जो हैं एक परिवार की तरह हैं। भारतीय जनता पार्टी ये आरोप लगाती आई है कि कांग्रेस एक वंशवादी पार्टी है और कांग्रेस ही नहीं, समाजवादी पार्टी हो, राष्ट्रीय जनता दल हो, इन सब पर ये आरोप लगता है कि वे वंशवादी पार्टियां हैं। झारखंड में झारखंड मुक्ति मोर्चा पर भी आरोप लगते हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी वंशवादी पार्टी नहीं है। वंश तो उनका जो डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी, दीनदयाल उपाध्याय, उसके पहले सावरकर, हेडगेवार, गोलवलकर, इन लोगों से चलता आ रहा है। लेकिन अब भाजपा जो है वो परिवारवादी पार्टी हो गई है। कांग्रेस तो पहले से ही वंशवादी परिवारवादी थी, क्योंकि पहले तो वहाँ गांधी परिवार, नेहरू परिवार का वंश चलता आ रहा है। उसके बाद जो नेता बड़े नेता बन जाते हैं वे फिर अपने परिवार में लोगों को टिकट दिलाने लगते हैं, बेटों को, बहू को, सभी को। भारतीय जनता पार्टी में ये बीमारी पहले नहीं थी, लेकिन जब से हिमंता बिस्वा शर्मा आए हैं और जब से उनको झारखंड भाजपा की कमान मिली है, तब से झारखंड भाजपा में भी यही रोग आ गया है। और अब सबसे मज़ेदार है, सूची तो अभी बीजेपी की नहीं आई है, लेकिन जो नाम चल रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के पास पूर्व मुख्यमंत्रियों की संख्या पाँच है। बाबूलाल मरांडी हैं, अर्जुन मुंडा हैं, मधु कोड़ा हैं, रघुवर दास हैं और झारखंड मुक्ति मोर्चा की तरफ से मुख्यमंत्री रहे और अब भाजपा में आ चुके चंपई सोरेन हैं। कोल्हान में विधानसभा की चौदह सीटें हैं। चौदह सीटों में से भारतीय जनता पार्टी ने दस सीटें अपने पास रखी हैं, चार सीटें सहयोगी दलों को दी हैं। कोल्हान में तीन सीटें आजसू पार्टी को और एक जनता दल यूनाइटेड को दी गई है। जुगसलाई, ईचागढ़ और मनोहरपुर की सीट आजसू पार्टी के पास है और जमशेदपुर पश्चिम की सीट जदयू को दी गई है। यानी बीजेपी सिर्फ कोल्हान की दस सीटों पर लड़ रही है चौदह सीटों में से, लेकिन इन दस सीटों में पांच सीटों पर पता है किसकी चर्चा हो रही है। जगन्नाथपुर सीट पर पूर्व मुख्यमंत्री मधु कोड़ा की पत्नी गीता कोड़ा लड़ेंगी। ये ऑब्वियस था क्योंकि वे पहले भी सांसद विधायक रह चुकी हैं। तो पहले मुख्यमंत्री हो गए मधु कोड़ा, अगर कोल्हान की तरफ से, चाईबासा की तरफ से आए तो मधु कोड़ा की पत्नी जो पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं जगन्नाथपुर से, चाईबासा से सीधा रास्ता पकड़कर आप सरायकेला की तरफ आइए। यहाँ पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन खुद लड़ रहे हैं। करीब अस्सी नब्बे किलोमीटर का डिस्टेंस है।
अब सरायकेला से आप बढ़ेंगे तो बीच में पश्चिमी जमशेदपुर का क्षेत्र आता है और करीब सात आठ किलोमीटर पार कर जाएंगे तो पूर्वी जमशेदपुर पूर्वी के विधानसभा क्षेत्र में पहुंचेंगे। यहाँ पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास की बहू पूर्णिमा ललित दास की चर्चा हो रही है। और अगर जमशेदपुर पूर्वी की तरफ से बर्मा माइंस होते हुए आप स्टेशन रोड पकड़कर हाता की तरफ निकल जाएं तो पोटका का विधानसभा क्षेत्र है। यहाँ पूर्व मुख्यमंत्री अर्जुन मुंडा की पत्नी की चर्चा हो रही है। और पोटका से आप पूर्वी से सीधे आप घोड़ा बांधा होते हुए घाटशिला विधानसभा क्षेत्र में प्रवेश करें, या फिर हाता से आप पोटका जादूगोड़ा पार करते हुए घाटशिला की तरफ बढ़ जाए तो घाटशिला का विधानसभा क्षेत्र है। यहाँ पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन के बेटे की बात हो रही है। कहा जा रहा है कि फाइनल हो गया और इन सभी नामों पर कहा जा रहा है कि नाम फाइनल हो गए हैं, यानी फाइव आउट ऑफ टेन, दस में से पाँच सीटें परिवार के नाम कर दी गई हैं। अब सही बात है, परिवार तो आखिर परिवार होता है। परिवार दो लोगों से मिलकर बनता है, पति पत्नी। पति पत्नी जब मिलते हैं, शादी करते हैं, फिर उनकी संतान होती है, और जब संतान होती है तो संतानों की शादियां होती हैं। तो बिल्कुल इसी ट्रैक पर बीजेपी चल निकली है, कहीं पति, कहीं पत्नी, कहीं बेटा, कहीं बहू। तो भाजपा का ये परिवारवाद, हालांकि परिवारवाद नहीं माना जाता है क्योंकि भाजपा परिवारवादी पार्टी बिल्कुल नहीं है। भाजपा कार्यकर्ताओं पर आधारित पार्टी है, वो कैडर बेस्ड पार्टी है। परिवार का क्या है, एक संयोग बन जाता है कि आप ठीक है, किसी के परिवार में कोई ज़्यादा एक्स्ट्रॉर्डिनरी और बहुत ज़्यादा कोई काबिल परिवार का सदस्य निकल आया तो उसको तो जगह देनी पड़ती है। ऐसे बहुत से उदाहरण भाजपा में पहले भी रहे हैं, लेकिन झारखंड भाजपा में ये प्रयोग पहली बार हो रहा है। हालांकि भारतीय जनता पार्टी के नेता आएंगे चुनावी सभाओं में, रैलियों में, अभी भी वे सोरेन परिवार को एक परिवारवादी पार्टी कहेंगे, सोरेन परिवार को वंशवादी और जेएमएम को एक वंशवादी पार्टी भी कहेंगे। कांग्रेस पर भी आरोप लगाएंगे कि वंशवादी पार्टी है। भारतीय जनता पार्टी बिल्कुल वंशवादी परिवार, सॉरी, भारतीय जनता पार्टी बिल्कुल भी वंशवादी नहीं है, परिवारवादी भी नहीं है। अरे परिवार तो सब है, कार्यकर्ता भी परिवार है और परिवार भी परिवार है, लेकिन क्या है कि बैठकों में आने के लिए, नाश्ता पानी जुगाड़ने के लिए, दरी बिछाने के लिए, टेंट शामियाना लगाने के लिए भी कुछ लोगों की ज़रूरत पड़ती है। तो समझ गए देवतुल्यों, देवतुल्य आपको इसीलिए कहा जाता है कि आप देव नहीं हैं, देवतुल्य हैं। तो देव तो असली वही है जो परिवार का होगा। खून आखिर खून होता है। वो कहते हैं ना कि जुल्म जब हद से बढ़ता है तो मिट जाता है, खून तो आखिर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा। तो परिवार है, आखिर खून ही खून के काम आएगा। तो देवतुल्यों, अपनी दुर्गति, सॉरी, अपनी सदगति देख लीजिए। चुनाव में अभी बहुत काम है, बूथ कमेटी है, पन्ना प्रमुख है, दरी बिछाना है, पर्ची बांटना है, ये सब बहुत गंभीर काम है और कार्यकर्ता का काम ही यही है। आपका काम चुनाव लड़ना थोड़ी है। चुनाव तो वही लड़ेंगे जो चुनाव लड़ते आए हैं। आपको तो ट्रेनिंग ही दी गई है कार्यकर्ता बनने की। तो करते रहिए कार्यकर्तागिरी, बिछाते रहिए दरी दरी, खेलते रहिए बैठक बैठक। जोहार, धन्यवाद।